Hello everyone, welcome to my channel. आप सभी का स्वागत है shreamrita's kitchen में। आज मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाली हूँ बटर मसाला paneer एकदम ढाबा और रेस्टोरेंट स्टाइल। अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगा, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे उम्मीद है वीडियो आप लोग को बहुत पसंद आएगा। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कढ़ाई में तीन चम्मच तेल डालेंगे। अब एक छोटा चम्मच जीरा डाल देते हैं, साथ में लौंग और इलायची डाल देंगे। मसाले हल्का चटक गए हैं। अब इसमें दो लंबे टुकड़ों में कटा हुआ प्याज डाल देते हैं और प्याज को लो मीडियम फ्लेम पर हल्का सुनहरा होने तक भून लेंगे। तो देखिए प्याज में हल्का सा कलर आ गया है सुनहरा। अब इसमें काजू ऐड कर लेते हैं। तो काजू मैंने बीस लिया है और पाँच मिनट के लिए पानी में भिगो के रखा था, जिससे कि काजू सॉफ्ट हो जाएगा और पेस्ट बनाने में आसानी होगी। तो प्याज में भी अच्छा सा कलर आ गया है और काजू भी हल्का भून चुका है। अब इसे हम जार में निकाल लेते हैं। जार में निकालने के बाद इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे, उसके बाद पेस्ट बनाएंगे। तो मैंने इसमें दो चम्मच पानी ऐड कर लिया था और देखिए कुछ इस तरीके से पेस्ट बनाना है। बहुत ज़्यादा बारीक ना हो, हल्का सा दरदरा रखा है पेस्ट को। तो अब दोबारा गैस पे कढ़ाई रखेंगे और इसमें दो चम्मच सरसों का तेल ऐड कर लेते हैं और जो हमने प्याज और काजू का पेस्ट बनाया था उसे डाल देते हैं। और गैस का फ्लेम लो मीडियम ही रखना है। लो मीडियम फ्लेम पर इसे दो से तीन मिनट तक भून लेंगे, जिससे कि प्याज में जो कच्चापन बचा होगा वो भून जाएगा। तो देखिए सुनहरा कलर हो गया है, प्याज भी अच्छे से भून चुका है और काजू भी अच्छी तरह से भून चुका है। तो अब हम आधा कप टमाटर का पेस्ट ऐड कर लेंगे। इस टमाटर के पेस्ट की रेसिपी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। ये बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप ढाबा या रेस्टोरेंट स्टाइल कोई भी रेसिपी बनाना चाहते हैं, अगर आप इसे ऐड कर दोगे तो बहुत ही अच्छा बनता है और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो इसकी रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो अब हम इसे अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर लेते हैं और पका लेंगे दो मिनट के लिए। दो मिनट हो गया है, आप देख सकते हैं ऑयल सेपरेट हो गया है। तो अब मसाले ऐड कर लेते हैं। मसालों में एक चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, एक छोटा चम्मच देगी मिर्च पाउडर और एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर। साथ में स्वादानुसार नमक ऐड कर लेंगे।
और अब मसालों को एक मिनट ही भूनना है, क्योंकि सूखे मसाले हैं तो बहुत जल्दी जल जाएंगे, इसलिए बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनना है। और गैस का फ्लेम लो कर देंगे, लो फ्लेम पे एक मिनट मसालों को भून लेंगे। तो एक मिनट हो गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है, मसाले अच्छे से भून चुके हैं। तो अब इसमें चार हरा मिर्च ऐड कर लेते हैं। आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसे खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है, तो हरा मिर्च ही यूज करें। और अब पानी ऐड कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक कप पानी लिया है। पानी मैंने नॉर्मल लिया है, आप चाहें तो गर्म पानी भी यूज कर सकते हैं। तो सारा पानी ऐड नहीं किया, केवल आधा पानी ही ऐड किया है। ग्रेवी थोड़ी थिक लग रही है तो थोड़ा सा पानी और ऐड कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा पतला ग्रेवी नहीं रखना है, थोड़ा सा पानी मैंने बचा लिया है, ये आगे यूज कर लूँगी। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम ढककर पकाएंगे। लो मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए पका लेते हैं। तीन मिनट हो गया है, चेक कर लेंगे। तो देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है और देखने में लग रहा है ना एकदम ढाबा और रेस्टोरेंट स्टाइल ग्रेवी। तो बहुत ही अच्छा बनता है, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो सब तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। अब इसमें paneer ऐड कर लेते हैं। तो मैंने 400 ग्राम paneer लिया है, आप paneer चाहें तो कम कर सकते हैं, ज़्यादा ना करें। और इसमें कुछ मखाने ऐड कर लेंगे, साथ में कसूरी मेथी, और जो पानी हमने बचा के रखा था उसे भी इसमें डाल देते हैं। और अब बटर ऐड कर लेंगे। बटर मसाला paneer है तो बटर ज़रूरी है, अगर बटर नहीं होगा तो बटर मसाला paneer नहीं होगा। तो अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अगर आपको ग्रेवी बहुत ज़्यादा गाढ़ी लग रही हो तो आप एक चौथाई कप और पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा पानी नहीं ऐड करें क्योंकि ग्रेवी बहुत ज़्यादा पतली हो जाएगी तो अच्छा नहीं बनेगा। तो इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो इसे अब पकाना है, लो फ्लेम पे ही पकाएंगे। तो लो फ्लेम पे ढक देते हैं तीन से चार मिनट के लिए। चार मिनट हो गया है, चेक कर लेंगे।
तो देखिए कितना अच्छा बना है, कलर भी बहुत अच्छा आया है, खाने में बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस है। तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही अच्छी ये रेसिपी बनेगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए। अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें ताकि मैं कोई भी वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। और नीचे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।